नमस्ते बच्चों। बच्चों, आप लोगों ने राजा महाराजा की बातें ज़रूर सुनी होंगी। हमारे यहाँ पहले राजा महाराजा लोग राज करते थे, जिसमें पृथ्वीराज चौहान, सम्राट अशोक, वीर शिवाजी, महाराणा सांगा, महाराणा प्रताप, इन सब राजाओं का कार्यकाल बहुत अच्छा था और ये जन समुदाय में लोकप्रिय भी थे। वैसे ही एक राजा थे मुगल बादशाह अकबर, जो जनता की भलाई के बारे में सोचते थे। वे जनता के बीच वेश बदलकर उनकी दुख तकलीफ और कठिनाइयों का पता लगाते थे। वे धार्मिक प्रवृत्ति के थे, किंतु लोगों की परेशानियों को दूर करना उनका पहला महत्वपूर्ण काम था। जब उनके सामने प्रश्न आया कि किसी स्थान पर मस्जिद या पुल दोनों में से पहले क्या बनाया जाए, तो उन्होंने जनता की परेशानियों को ध्यान में रखकर पहले पुल बनवाया। जो राजा जनता के प्रिय होते हैं, उनको हमेशा जनता की सुख सुविधाओं का पहले ध्यान देना चाहिए। सम्राट अकबर ने यही किया। तो बच्चों, आज हम कक्षा पाँचवीं के पाठ 20 मस्जिद या पुल का अध्ययन करेंगे। बच्चों, दीन इलाही, गरीब नवाज, शहंशाह आलम, महान बादशाह अकबर की अगवानी में जौनपुर के सूबेदार मुबारक खान ने ज़मीन आसमान एक कर दिया। यह उसकी बरसों पुरानी साध थी। बरसों से लगातार बादशाह को जौनपुर आने के लिए न्योता पर न्योता देता चला आ रहा था। बच्चों, न्योता मैंने जानते हैं आप लोग, न्योता मैंने होता है निमंत्रण। जैसे हम किसी को शादी ब्याह में निमंत्रण देते हैं। मगर बादशाह की जान को बड़े झमेले थे। झमेले मैंने परेशानी। उस दिन भी बड़ी मुश्किल से उधर जाने का मौका मिल पाया था। बादशाह के पास समय बहुत कम था। हाथी के पीठ से उतरकर उन्होंने अभी दो घड़ी आराम भी न किया था कि सूबेदार मुबारक खान बादशाह को गोमती के किनारे दूर दूर तक फैले उस लंबे चौड़े मैदान में ले गया, जहां मस्जिद बनाने की योजना थी। बच्चों, गोमती एक नदी का नाम है। वहां जाकर उसने बादशाह को मस्जिद का नक्शा दिखाया। इस नक्शे को दिखाने के लिए वह बरसों से बेकरार था। बरसों मने कई सालों से। बादशाह ने नक्शे को बड़े ध्यान से देखा। उसे देखकर बादशाह की बाँछें खिल गई। बाँछें मने भौहें खिल गई। उन्होंने कहा, बेशक नक्शा बहुत खूबसूरत है मुबारक खान। आसमान को चूमने वाली ऊंची ऊंची मीनारें, निराले गुंबद, खुला तालाब, सब के सब बेमिसाल है। हमारा ख्याल है कि खुदा के लाखों बंदे, बंदे मने होते हैं लोग, इसमें बैठकर अल्लाह ताला से दुआ करेंगे और सुकून पाएंगे। जी आलम पनाह, यह खूबसूरत और बेमिसाल मस्जिद दुनिया भर में हुजूर की दीनदारी और गरीब परस्ती का डंका पीट देगी। मुबारक खान ने झुककर आदाब बजाते हुए कहा। अकबर खुश होकर वहाँ से लौटे।
अकबर महान थे। वे हमेशा अपनी प्रजा के सुख और दुख का ख्याल रखते थे। वे वेश बदलकर प्रजा के अंदरूनी हालात का पता भी लगाते रहते थे। अंदरूनी मने अंदर की बातों का कि जनता को कहीं दुख और कोई तकलीफ तो नहीं है। उस दिन भी वे शाम होते ही वेश बदलकर गोमती के किनारे घूमने निकले। घूमते घूमते एक जगह अकबर को किसी औरत के रोने की आवाज़ सुनाई दी। अकबर आवाज़ की ओर चलते हुए गोमती के किनारे नाव के पास आ पहुँचे। उन्होंने देखा कि नाव के पास एक अस्सी नब्बे साल की काली छोटे कद की बुढ़िया अपनी गठरी थामे पार जाने के लिए खड़ी है और कह रही है, इस अल्लाह के मारे दुष्ट मुंशी को तो देखो, अभी अच्छी तरह दिन भी नहीं छिपा है कि दफ्तर बंद करके यहाँ से भाग गया। बच्चों, दफ्तर मने होता है कार्यालय। जब मुंशी ही नहीं है तो मल्लाह यहाँ क्यों ठहरेगा? ये किस समय आते हैं और कब जाते हैं, कोई देखने वाला है? सूबेदार मुबारक खान को तो कर वसूलने से ही फुर्सत नहीं है। रियाया मरे या जिंदा रहे। रियाया मने होता है बच्चों जनता। इससे उसे क्या, खूबसूरत शानदार मस्जिद बनाकर उसे तो बादशाह को खुश करने से मतलब है कि उसका ओहदा और बढ़े। ओहदा होता है बच्चों उसका पद। बुढ़िया चुप होकर फिर बोलने लगी, मुंशी से शिकायत करो तो कहता है तुम रोज रोज पार जाती ही क्यों हो? अरे पार नहीं जाएंगे तो खाएंगे क्या? हमारा कुम्हार का धंधा कैसे चलेगा? गांव में ग्राहक ही कहाँ मिलेगा भला? फिर क्या खुद खाएंगे और क्या बच्चों को खिलाएंगे? अरे मेरी तो बहू भी नहीं है जो बच्चों को संभाल लेती। नन्हे पोते पोती भूख से बिलख रहे होंगे। हाय अल्लाह, मैं क्या करूं? बुढ़िया धार मारकर जोर जोर से रोने लगी। अकबर द्रवित हो गए। द्रवित माने बच्चों उनको दया आ गई। वे आगे बढ़कर बोले, रो नहीं माई, मैं तुम्हें उस पार पहुंचाए देता हूँ। बच्चों उस पार का मतलब है गोमती नदी के उस पार। बुढ़िया ने रोना बंद किया और गठरी लेकर खड़ी हो गई। चल भाई, तू ही मुझे पार ले चल। अकबर ने इससे पहले कभी नाव नहीं खोई थी। बुढ़िया बादशाह के चप्पू पकड़ने के ढंग को देखकर बोली, बच्चों चप्पू जानते हैं? ये देखिए, ये नाव में जो लकड़ी पकड़ा हुआ है ना नाव खेने वाला, इसे ही चप्पू कहते हैं। अरे तुझे तो चप्पू भी ठीक से पकड़ना नहीं आता, तू पार क्या ले जाएगा? मैं संभाल कर धीरे धीरे चलाऊंगा माई, तू घबरा मत। अकबर ने बुढ़िया को धीरज बंधाया। धीरज बने होता है धैर्य। जैसे हम लोगों को धीरज बंधाते हैं ना, मम्मी पापा लोग बंधाते हैं धीरज, कभी गिर जाते हैं, कभी कुछ हमें नुकसान हो जाता है तो धीरज बंधाते हैं। वैसे ही अकबर ने बुढ़िया को धीरज बंधाया। बुढ़िया के सामने और कोई दूसरा चारा भी नहीं था। मरता क्या न करता। बुढ़िया नाव में बैठ गई। बादशाह जी जान से नाव खेने लगे। जी जान का मतलब होता है जान लगाकर। जैसे हम कोई दौड़ दौड़ते हैं तो जान लगा के दौड़ते हैं ना पहले आने के लिए, वैसे ही होता है जी जान। मगर नाव कभी इधर जाती तो कभी उधर। बुढ़िया का पारा ऊपर चढ़ने लगा, मतलब बुढ़िया को बहुत गुस्सा आने लग गया था। वह चिल्लाकर बोली, अरे अनाड़ी, नाव उल्टी ले जा रहा है या सीधी? ऐसे चलकर तू हमें कल रात तक पार पहुंचाएगा और यह भी पता नहीं कि नाव मझधार में ही डुबो दे। मेरे बच्चे इंतज़ार कर रहे होंगे और तू है कि नाव लेकर खिलवाड़ कर रहा है। मैं सब्र तो कर, बादशाह ने कहा। किंतु बुढ़िया बोले जा रही थी, असल में तो इन बातों का जवाब दे बादशाह ही होता है, मगर बादशाह तो मुबारक खान की चिकड़ी चुपड़ी बातों से ही खुश हो लेगा। उसे असलियत कौन बताएगा कि यहाँ मस्जिद की नहीं, एक पुल की ज़रूरत है। इस पुल के बिना पार वाले लोगों को कितनी परेशानी होती है। अरे भाई, पुल न होने से उस पार कोई वैद्य या हकीम भी जाने को तैयार नहीं होता। बुढ़िया फिर चुप हो गई। थोड़ी देर बाद उसने फिर बड़बड़ाना शुरू कर दिया, सूबेदार मुबारक खान हमारा हाकिम है, लेकिन उसे ये सब देखने की फुर्सत ही कहाँ है। उसे तो बस अपने कर वसूलने से मतलब है। लोग कह रहे हैं यहाँ ऐसी मस्जिद बनेगी जो दुनिया में अपना सानी आप होगी। सानी मने होता है बच्चों मिसाल। जैसे ताजमहल दुनिया में एक मिसाल है ना, वैसे ही एक मिसाल। सुना है आज अकबर यहाँ आया है, मगर कहीं वह मुझे मिल जाता तो मैं इसे बताती कि ओ दुनिया जहान के मालिक, अगर तू सचमुच ही लोगों का भला करना चाहता है तो पहले यहाँ पुल बनवा, मस्जिद नहीं। बुढ़िया देर तक इसी तरह बड़बड़ाती रही। चारों ओर अंधेरा छा गया, आसमान में तारे छिटकने लगे। अंत में नाव किनारे पर पहुंच ही गई। नाव में से लड़खड़ाती हुई बुढ़िया किसी तरह किनारे पर उतरी। अकबर ने उसे संभालते हुए कहा, चलो माई, अंधेरा हो गया है, कहीं तुम्हें ठोकर न लग जाए, मैं तुम्हें तुम्हारे घर पहुंचाए देता हूँ। यह कहकर अकबर ने बुढ़िया को उसकी गठरी समेत गोदी में उठा लिया। बुढ़िया घर पहुंची। उसके घर में कुहराम मचा था। कुहराम जानते हैं बच्चों? कुहराम मने होता है दुख या तकलीफ के कारण रोना। बच्चे बिलख बिलख कर रो रहे थे। उनका रोना देखकर बुढ़िया को मल्लाह पर बड़ा गुस्सा आया। उसने उतरते उतरते उसके दोनों गालों को जोर से खरोंच दिया और बोली, आज तूने मेरे बच्चों को भूखा मार डाला। पहले तो बादशाह की आँखों में खून उतर आया, पर उन्होंने अपने को संभाला और मन में सोचा, मुझे तो इस बुढ़िया का एहसानमंद होना चाहिए कि इसने मुझे सच्चाई और असलियत का एक सबक सिखाया है। शुक्रिया कहकर बादशाह चुपचाप वहाँ से चले गए। शुक्रिया मने होता है धन्यवाद। अगले दिन शीशे में अपने खूबसूरत शाही लिबास और रत्न जड़ित आभूषणों के साथ अपने गालों पर खरोंच के निशान देखकर बादशाह मुस्कुरा दिए। उन्होंने जौनपुर में पहले पुल बनवाया, मस्जिद बहुत बाद। बच्चों, इस पाठ से हमने सीखा कि जैसे कि महाराज अकबर प्राथमिकता के आधार पर पहले पुल बनवाया, वैसे ही हमें भी घर में या हमारे जीवन में जो कार्य ज़रूरी होता है उसे पहले करना चाहिए और जो कार्य बहुत ज़रूरी नहीं होता है उसे बाद में करना चाहिए। बच्चों, इस पाठ को पढ़ने के बाद चलिए अब हम कुछ अभ्यास के कार्य कर लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो। बच्चों, ये पहला प्रश्न है, बुढ़िया के घर में कोहराम क्यों मचा था? आप लोगों ने पढ़ा ना? चलिए इसका उत्तर मैं बताता हूँ। बुढ़िया के घर न आने से बच्चे भूख के मारे बिलख बिलख कर रो रहे थे, इसलिए बुढ़िया के घर में कोहराम मचा था। अब अगला प्रश्न, शीशे में अपने गालों पर खरोंच के निशान देखकर बादशाह क्यों मुस्कुराए? चलिए बताइए आप लोग इसका उत्तर। अच्छा ठीक, मैं बता देता हूँ। शीशे में अपने गालों पर खरोंच के निशान देखकर बादशाह इसलिए मुस्कुराए क्योंकि बुढ़िया ने उन्हें सच्चाई और असलियत का एक सबक सिखाया। अब अगला प्रश्न, बुढ़िया का पारा क्यों ऊपर चढ़ने लगा? इसका उत्तर है बच्चों, बादशाह अकबर को नाव चलाना नहीं आता था। नाव कभी इधर जाती तो कभी उधर। बुढ़िया को घर जाने की जल्दी थी। बादशाह के इस प्रकार नाव चलाने से रात हो जाती, इसलिए बुढ़िया का पारा ऊपर चढ़ने लगा। अब अगला प्रश्न, बादशाह ने बुढ़िया को घर तक क्यों पहुंचाया? चलिए इसका उत्तर बताइए। चलिए मैं बताता हूं इसका उत्तर। अंधेरा हो गया था, कहीं उसे ठोकर न लग जाए, इसलिए बादशाह ने बुढ़िया को घर तक पहुंचाया। अब हमारा अगला प्रश्न है, कोष्टक में से सही शब्द छांटकर खाली स्थान भरो। बच्चों, आपके पास हर प्रश्न के आखिरी में दो शब्द मिलेंगे, उसमें से दोनों में से एक सही है और एक गलत। आपको सही शब्द चुनकर खाली स्थान पर भरना है। तो पहला प्रश्न है हमारा, खाली स्थान के पास बहुत कम समय था।
यहाँ पर आपको मुबारक खान और बादशाह दोनों में से एक शब्द चुनकर खाली स्थान में भरना है। तो क्या आएगा बच्चों? बहुत सही, बादशाह। इसका सही उत्तर है बादशाह। बादशाह के पास बहुत कम समय था। अब अगला प्रश्न है, नक्शे को देखकर बादशाह की खाली स्थान खिल गई। यहाँ भी आपके पास दो शब्द हैं, बाछें या बाहें। बिल्कुल सही, बाछें। नक्शे को देखकर बादशाह की बाछें खिल गई। अगला प्रश्न है, मुबारक खान ने खाली स्थान आदाब बजाते हुए कहा, अकड़ कर या झुककर? बिल्कुल सही, झुककर। मुबारक खान ने झुककर आदाब बजाते हुए कहा। अगला प्रश्न है, अरे खालिस्तान नाव उल्टी ले जा रहा है, अनाड़ी या खिलाड़ी? इसमें आएगा अनाड़ी। अरे अनाड़ी नाव उल्टी ले जा रहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के हिंदी पर्यायवाची शब्द लिखो। पर्यायवाची का अर्थ होता है समान अर्थ वाले शब्द। बच्चों, हमारे पास कुछ शब्द हैं, नक्शा, मुश्किल, मौका, ख्याल, खुश, हालात और दुनिया। अब बच्चों हम इसकी तालिका बनाते हैं। सबसे पहले हम शब्द को देखेंगे और उसके बाद उसके पर्यायवाची शब्दों। नक्शा, नक्शा का पर्यायवाची शब्द होता है मानचित्र और रूपरेखा। अगला शब्द है मुश्किल। मुश्किल का क्या होगा? कठिनाई, अड़चन। मौका, मौका का होता है अवसर और समय। अब हमारे पास शब्द है खुश। खुश का प्रसन्न और आनंद। अब अगला शब्द है हालात। हालात का पर्यायवाची होगा स्थिति और परिस्थिति। दुनिया का पर्यायवाची होगा संसार और जगत। अब अगला प्रश्न है, उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाइए। उपसर्ग का अर्थ होता है वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द के पहले लगकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं। जैसे असर। असर में बे उपसर्ग लगाने से नया शब्द बेअसर बनता है। इसी प्रकार सु उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाओ। यहाँ हम एक तालिका बनाएंगे। हमारे पास कुछ शब्द हैं जिसमें हम सु उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाएंगे। लेख, विचार, स्वाद, स्वागत। अब हम लेख में सु उपसर्ग लगाते हैं। सु लगाने से सुलेख बन जाता है, जिसका अर्थ बदल जाता है। अगला है विचार। विचार में सु उपसर्ग लगाने से सुविचार बन जाता है। फिर है स्वाद। स्वाद में सु उपसर्ग लगाने से सुस्वाद बन जाता है। उसके बाद है स्वागत। स्वागत में हम सु उपसर्ग लगाएंगे तो सुस्वागत बन जाएगा। बच्चों, ये तो हो गए अभ्यास के कार्य। अब मैं आपको कुछ गृह कार्य देता हूँ जिसको आपको घर से पूर्ण करके लाना है, जिसमें पहला प्रश्न है, पुल न होने से लोगों को क्या परेशानी होती थी? और दूसरा प्रश्न है, अगर बुढ़िया बादशाह को पहचान लेती तो उनके प्रति व्यवहार कैसा होता? अगला प्रश्न है, नदी पार करने के लिए उपयोग में आने वाले साधनों के नाम लिखो। अगला प्रश्न है, पुल बन जाने पर नागरिकों को क्या लाभ हुआ होगा? इस पर पाँच वाक्य लिखो। आज यहीं तक। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे। तब तक नमस्ते।